हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एज्जूगेशनल चैनल में आपका स्वागत है आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे Dicyclamine Hydrochloride Tablets के बारे में और सिखेंगे उसका Basic Use साथ ही जानेंगे किस तरह सी ये Medication अपना काम करता है उसके Side Effects वगरा क्या होता है उसका Dose वगरा क्या होता है और उसके Drug Drug Interactions भी हम जानेंगे और कौन से Medical Conditions के अंदर उसको यूज नहीं करनी चाहिए तो यह सभी के बारे में जानेंगे डिटेल में ये वीडियो लेक्चर में आबाउट the Dicyclamine Hydrochloride तो यहापे जो Title Slide के अंदर आप जो देख रहे है तो Dicyclamine Hydrochloride जो Medicine ये उसके Tablet जो अवेलेबल होता है तो उसके साथ Combination में ये Paracetamol भी रहता है तो Paracetamol के बारे में तो आप जानते कि वो Analgesic and Antipyratic है बट Dicyclamine Hydrochloride जो है उसका Main Role क्या है ये Medicine के अंदर कि यहापे अपने ये Popular Brand Names भी सुने होंगे कि ये Cyclopalm करके Tablet साते हैं कि उसके उपर भी लिखा है कि Antismasmodic and Analgesic फिर यहापे Columax Tablet से उस पर भी लिखा है कि Trusted Antismasmodic और फिर यहापे Dicyclos Spas करके भी ये Tablet से कि जो बहुत सारे ऐसे अलग-अलग Brands आप देख सकते हैं कि जिनके अंदर Combination में ये Dicyclamine होता है Paracetamol अगेरा के साथ तो उसका Main Basic Use क्या है वो हम जानेंगे डीटेल में तो Expert Lecture by Amar Sir Assistant Professor and Founder of PharmaRox Thank you for being in 2-Legg Family of PharmaRox Updated रहिए Pharma Knowledge के साथ Access कर ये Study Material Test Series Video Lecture PharmaRox के आप उपर तो Test Series के लिए आप ये वाले Helpline Number पे Contact कर सकते कर आपको Test Series चाहिए Video Lecture या फिर Study Material And you can also Download their PharmaRox की जो Google Play Store पर से डाउनलोड कर पागे And Apple iPhone यूजर वाले Students App Store पर से भी उसको डाउनलोड कर सकेंगे लिंक आपको Description Box के अंदर मिल जाएगी तो सबसे पहले जो Basic Concept समझते है Dicyclobin Hydrochloride Medicine के बारे में तो ये ASA Class का Medication है कि जिसको हम कहते है Antispasmodic ये वाला word खास आपको समझना है Antispasmodic Antispasmodic का मतलब यह सा होता है कि ये ASA Medication है कि जो Spasms आते है Especially जो Incidence of Muscle Spasms कि जो यहाँ पर लिखा हो है कि आपको Muscle Spasms का जो Problem होता है और इसके करन के होता है कि जो Pain Sensations वगेरा होता है Cramps वगेरा होते है आपके Intestines के आसपास या फिर जो Stomak का पोर्षन है Abdomen का जो पोर्षन है Intestines के जो Walls वगेरा होते है कि जिसको हम Bowel कहते है तो वहाँ पर क्या होता है कि ये जो Smooth Muscle जो होते है उनके अंदर जो Spasms आते है उनके करन आपको क्या होता है कि काफी Pain Ful Condition Produce होती है काफी Pain होता है दर्द होता है उसको Relive करने के लिए और साथ जाथ इसको Prevent करने के लिए और वो दर्द को कम करने के लिए ये Medications जो है वो Use किया जाता है तो Simply समझे तो ये जो Spasms होते है वो Spasms को कम करने के लिए ये Medications जो है वो दिये जाता है इसी के करण उसको Anti-Spasmodic Medicine जो है वो कहा जाता है तो Dicyclamine Hydrogloride का Dicyclamine भी कहा जाता है तो ये आपके लिए काफे Important Knowledge रहेगा कि समझे कि आप Dicyclamine कई बार कोई जगा पे सुनते है तो उसका मतलब सेम ही है कि वो Dicyclamine है उसका ही दुसरा नाम है Dicyclamine and It is used to treat the spasms कि जैसे मैंने आपको First Slide में भी समझाया कि ये Spasms को treat करने के लिए ये Spasms समझो कि आपको Irritable Bowel Syndrome के अंदर हो रहे है Irritable Bowel Syndrome या फिर Inflammatory Bowel Syndrome वगेरा के जो Condition कहते है Ulcerative Colitis के Condition कहते है Crohn's Disease के Condition होते है कि जिसके अंदर Inflammation होता है हमारे Intestines वगेरा के अंदर वहाँ Piritation होता है सुजन वगेरा हो जाती है और जो Painful Condition प्रोडिश होती है उसको Treat करने के लिए ये Medication जो है वो Prescribe किये जाते है उसी तरह से Same Pain जो है वो Periods के दोरान और Periods के पहले भी होता है तो उसके लिए भी काफी Effective है ये Dicyclamine Hydrochloride Tablets Phil also used to treat the stomach pain कि आपको stomach के अंदर Pain हो रहा है तो भी कि जो stomach के अंदर Spasms हो रहा है तो भी ये काफी useful रहेगा आपके लिए and it is taken by mouth और by injection into a muscles कि injection होगा तो वो muscles में दिया जाएगा और जो tablets वगेरा होगे capsules होगेरा होगे तो वो person जो है वो ओरली ले सकते है उसके suspension syrup वगेरा भी available होते कि जो आप directly ओरली ले सकेंगे तो Dicyclamine is a class of medication called muscle spasm muscles के जो spasm होते है उनको relieve करता है prevent करता है और वो काफी हद तक कम कर देता है in the gastrointestinal track by blocking the activity of certain natural chemicals or natural substance in the body कि जो pain के लिए responsible जो कुछ natural substance release होते है उनकी activity को block कर देगा जिसके करण धिरे धिरे जो muscle spasm के जो activity होती है वो कम हो जाती है और जिसके करण आपका ये जो pain है वो relieve हो जाता है तो इस तरह से ये medicine अपना काम करती है and work by relaxing the muscles in the stomach and gut muscles को क्या करती है relax करती है ये point काफी important है कि जब spasm साते तो उस वक्त muscles जो है वो contraction के condition में आ जाते है तो वो muscles को relax करना ज़रूरी है और ये relax करने का काम करेगा ये medication तो ये medication लेने के बाद क्या होगा कि समझो कि आपको stomach के reason में pain हो रहा है मरलब कि वहाँ के जो muscles थे वो contraction के condition में आ चुके है और contraction होने के कारण वहाँ पे वो muscles के अंदर spasm के condition produce हो रही है आपको वहाँ पे cramps आते है ऐसा होता है continuously pain होता रहता है और उसको relieve करने के लिए जब हम ये medication देते है तो वही muscles को ये relax कर देगा और relax होने के बाद ये जो spasm है वो दिरे-दिरे कम हो जाएगा और back to normal condition जो हो जाती है परसन की तो उसकी working हम समझे तो diceclamine is a carboxylic acid derivative तो उसकी हम chemistry समझे तो यहाँ पे आप उसका structure देख सकते है तो diceclamine hydrochloride की salt form हम कहते है ये medication का तो वो carboxylic acid का derivative है and selective anticholinergic with antispasmodic activity कि anticholinergic class का ये medication का आ जाता है pharmacology के अंदर और उसके पास जो activity कहते है तो वो है antispasmodic activity diceclamine block the acetylcholine तो अभी हमने बात की थी कि कुछ natural chemicals को जो है वो inhibit करता है तो ये है acetylcholine की activity को जो है वो block करता है कि जो muscaranic receptors से bind होते है on smooth muscles अब क्या होता है कि जो acetylcholine समझो की release होता है और bind होता है muscaranic receptors से तो वो responsible बनता है muscles के contractions के लिए और muscles contraction होने के कारण आपको जो है वो वहाँ पे spasm होता है pain होता है बड़ ये medication क्या करेगी ये acetylcholine जो है उसकी activity को ही block कर देगी जिसके करण muscaranic receptors से ये जो है वो bind नहीं होगा जिसके करण ये जो smooth muscles से वो relax रहते हैं या फिर जो contraction की condition में जो muscles से आ गए थे वो फिर से वापस relax हो जाएंगे और spasm जो है वो कम हो जाएगा so they relieve the pain of stomach pain pain of stomach pain during the periods and also in a IBS तो जो अलग-अलग medical condition से कि आपको stomach के अंदर pain हो रहा है stomach के अंदर आपको cramps आ रहा है same like there periods के दोरान जो periods के दो या तीन दिन पहले या फिर periods के दोरान भी इसी तरह की condition produce होती है कि abdominal pain होता है cramps आते हैं leg pain अगेरा होता है तो उसमें ये dicloz pass जो tablet आ दे कि जिसके अंदर ये composition रहता है वो काफी effective जो है वो साबित होते हैं तो diacyclamine जो है वो जो कोली की pain जो हम कहते है कि जो कोली की pain intestinal pain, stomach pain या फिर gastrointestinal tract related जितने भी spasm होते है कि जो उसके लिए main responsible होता है muscles का contraction होना तो muscle का contraction से उसकी condition करवाता है muscles का relaxation तो muscles relax हो जाने से ये जो कोली की pain है persons का वो कम हा जाता है और उसी के कारण आप उसको use कर सकते है irritable bowel syndrome के treatment के अंदर और जो inflammatory bowel syndrome जो हम कहते है कि IBD की जो हम बात करते है IBS की बात करते है ulcerative colitis की बात करते है Crohn's disease के बात करते है कि जो intestine related अलग अलग diseases के वहाँ पे main जो है वो सूजन होती है वहाँ पे inflammation होता है pain वगेरा होता है तो उसको कम करने के लिए आप ये medications को prescribe करेगे फिर बात आती है dysmenorrhea के condition कि जो medical term है dysmenorrhea जिसका मतलब होता है कि painful periods कि ladies के अंदर ये काफी problem रहता है कि जो reproductive age के अंदर कि जिनके menstrual cycle के दोरान ये एक condition form होती है कि periods के दो या तेन दिन पहले और during the periods काफी इस तरह से ये जो pain होता है कि abdominal cramps होते है painful periods रहता है कि जितने दिन तक periods रहते काफी pain होता है abdominal cavity के अंदर even leg pains की condition होते है और कई बार जो है commonly ये condition को describe किया जाता है as a painful periods तो ये combination कि जो cyclopalm के जो tablets हम कहते है कि जिसके अंदर paracetamol भी है और dicyclamine hydrocler तो ये medication जो है वो सबसे effective साबित होती है ये condition के अंदर low dose of dicyclamine during your periods और right before it about once a day so it helpful in reduce the cramps कि periods के 2 या 3 दिन पहले समझे कि जो आपको pain होता है तो उस दो रन से ही आप दिन में ये एक tablet जो है वो ले सकते है कि once a day कि one zero zero इस तरह से हम लिख सकते है कि दिन में एक ही tablet जो है वो आपको लेनी रहती है during the condition of a painful periods जिसको medical term आप खास याद रखो dysmenorrhea फिर बात करें उसके अलग-अलग doses form के तो diceclamine के capsules available होते है कि यह आप याप देखो कि mylan भी उसको design करता है waste word भी design करता है तो अलग-अलग pharma companies उसके capsule बनाता है कि जो 10 mg के capsules available होते है फिर diceclamine के 20 mg के tablets भी market में available है कि यह जो आप tablets देख सकते कि जो कुछ 20 mg के strength में available होते है 20 mg के capsules भी होते है और यह आप याप देखो तो उसका suspension या फिर solution जो हम कहते है तो वो भी market के अंदर जो है वो available है कि diceclamine hydrochloride का जो oral solution as per the US pharmacopeia guidelines 10 mg पर 5 ml के strength में रहे का और यह सब भी रहेंगे Rx only मतलब कि prescription based medications रहती है फिर इसके injections भी आते है कि समझे कि केसी को tablet से जो है वो cure नहीं हो रहा है spasm के condition तो उसको यह injection लगाए जाते है diceclamine hydrochloride के यह जो आप injections देख सकते है कि जो intramuscularry दिया जाता है muscles के अंदर यह injection जो है वो patient को दिया जाता है and इसकी strength रहती है 20 mg पर 2 ml तो intramuscularry root से यह injection जो है वो patient को दिया जाता है फिर हम देखे उसका जो solution या फिर suspension form में भी available होता है कि columnax suspension आप देख सकते है for pediatric use कि जब छोटे बच्चों को पेट दर्द वगेरा होता है तो उनको यह आप diacyclamine hydrochloride and CMathicon का suspension देख सकते कि जिसकी strength रहती है 10 mg पर 5 ml RX only medication मतलब कि pediatric doctors के proper advice और उनके supervision के according to ही आपको यह use करना रहता है and use for the kids and children and relieve the spasm कि बच्चों के अंदर जब पेट दर्द वगेरा होता है उनको भी समझेगे उस तरह के spasm आते है gastrointestinal tract related तो यह उसको treat करता है अब सबसे important point यह lecture का कि उसके side effects side effects के बिना सभी lectures जो है medicines के अधूरी कहे जाएंगे because side effects को जानना जरूरी होता है किसे भी medication की तो diacyclamine hydrochloride लेने के बाद आपको dry mouth की condition जो है वो feel होगी मतलब कि salivary secretion समझे के आपके oral cavity के अंदर कम हो जाएगा जिसके अगरन आपका जो mouth है वो dry रहेगा जिससे आपको feel होता है कि आपका mouth जो है वो काफी dry है stomach जो है वो upset रहेगा कई बार vomiting जैसा feel होता है कुछ लोगों को constipation हो जाता है stomach pain होता है कि अगर आप उसको overdose में यूज करते हैं कि अभी जैसे मैंने आपको dose बताया था कि दिन में सिर्फ एक ही tablet खानी है 100 इस तरह से उसका prescription है बड़ समझो कि आप इस तरह से ले लेते हैं कि दिन में 3 tablet खा लेते हैं तो जब higher dose में लेंगे तो इस तरह से side effects देख लोगों को मिलेगी इस बेटर है कि दिन में एक ही tablet उसका खाया और वो भी जब आपको spasms जो है वो हो रहे है या फिर उसको prevent करना है तो भी एक ही tablet इन अप रहेगा gas or bloating जैसा हो सकता है कि जो gas trouble हम कहते है flatulence की condition कहते है ऐसा आपको हो सकता है loss of appetite भूख कम हो सकती है dizziness जैसा feel हो सकता है tingling जैसा feel होता है कुछ लोगों को headache जैसा होता है मतलब कि सरदर दोना drossiness मतलब कि उबा से लिना नींद वगिराना weakness हो जाती है मतलब कि fatigue fatigue तब होता है कि जब काफी लंबे समय तक आप उसको use करो तो उससे आपको fatigue जैसा feel होगा कुछ लोगों को blur visions के भी complain देखने को मिलते कि अगर काफी higher dose में इसको use कर ले double vision का problem होता है high dose में use करने से and difficulty in reurinating तो इस तरह से bloating, constipation, diarrhea flatulence, nausea, headache back pain काई बार back pain भी कुछ लोगों को होता है loss of appetite तो ये सब side effects देखने को मिलते हैं अब समझ लो उसके contraindications because काई बार क्या होता है कि हमें हमारी body को medicine suit ना हो फिर भी हम गलती से ले लेते because हमें ये contraindications नहीं पता होता तो contraindications सभी medications के जनना जरूरिक because कौन सी condition में उसको use ना करे कि diceclom इनको कौन लोग use नहीं करेंगे तो सबसे पहले myasthenia gravis के जो patient होते कि जो एक skeletal muscles related disorder है तो muscles related आपके body के अंदर कोई भी disorder है थाइरोड ग्लेन मतलब कि आपको thyroid club problem है तो thyroid के problem वाले जो patients है वो भी diceclom इनको use ना करें तिसरा कि mental problem वाले patient है उनको भी ये medications आप ना दे फिर चौथा देखे तो close angle glucoma, glucoma के patient भी ये medication को use ना करे high blood pressure वाले जो patient है कि जिनका blood pressure already high है, proper control में नहीं है blood pressure तो diacyclomine को use ना करें, coronary artery disease है आपको heart related problem है, chronic lung disease है आपको and change in saliva secretion कि saliva secretion already आपका कम है या फिर वो change होता रहता है तो भी आपको ये medication जो है वो use नहीं करने तो ये खास आपको समझना चाहिए किसे भी lectures के अदर contraindication because use तो आपको समझो कि पता चल गयाएंगे, but contraindication जानना जरूरी है कि अगर आपको pain हो रहा है समझो, but इन में से कोई condition आपके body के अंदर है कि आपको समझो कि skeletal muscles related problem है, lung disease है आपको, तो आप समझो कि ये medication खाल है कि तो काफी serious problem हो सकते है, तो जरूरी है कि ये सभी condition वाले लोग diceclamine hydrochloride को completely avoid करें अज जानते हैं उसके drug-drug interactions तो diceclamine में affect the absorption of other products, कि आपने diceclamine medicine खाई है और साथ में दूसरे medication भी ले रहे हैं, जैसे कि आपने levodopa ले रहे हैं, तो levodopa और diceclamine के बिच में ये drug-drug interactions जो है, वो हो सकती है, और जिसके करन levodopa का जो absorption है वो क्या हो जाएगा, काम हो जाएगा मतलब कि levodopa की जो effect है वो काम हो जाएगी दूसरा हम देखे तो जो antifungal drugs है, जैसे कि ketoconazol है, itraconazol है उसका भी absorption उनकी effect जो है, वो कम करवा देगी आपकी ये medication, diceclamine उसी तरह से slow dissolving form of detoxing among others detoxing में भी असर करेगा and अगर समझे कि आप fungal disease आपको है, ketoconazol ले रहे हैं या फिर itraconazol तो take at least two hours before the diceclamine कि diceclamine समझे कि आपको बारा बजे लेनी है दिन में, तो ketoconazol ले itraconazol उसके दो गंटे पहले मतलब कि at least जो आप 10 बजे ले लीजे या फिर उससे भी थोड़ा जल्दी 9 बजे के आसपास ले लीजे कि जिससे ये दो medications के बीच में कोई drug-drug interaction ना हो आगे समझते उसकी pharmacology, तो सबसे पहले absorption related, कि ये medication के absorption किस तरह से होता है तो उसकी जो byability, PO मतलब कि उसकी जो oral byability जो हम कहते है and तो वो रहेगा 67% of intramuscular कि intramuscular के compare में, oral byability रहती है 67% जितनी onset of action रहेगा 1-2 गंटे के अंदर, मतलब कि जब भी ये medication कोई person use करेगा तो उसकी action मिलेगी उसको 1 hour से लेकर 2 hour के बीच में तो at least 1 गंटे से 2 गंटे के बीच में आपको उसकी action मिल जाएगी duration जह हो चार hour जित से या फिर उससे भी कम रहेगा absorption का and peak plasma time oral ही रहेगा 60 से 90 मिनिट तर कि जब उसकी maximum effect आपको proper मिलती है and distribution देखे कि volume of distribution तो 3.65 liter per kilogram जो है उसका volume of distribution होता है आपकी body के अंदर तो यह था detailed informative video lecture about the diacyclamine hydrochloride thank you for watching join कर सकते है whatsapp group यह वाला whatsapp helpline number है access कर सकते है study material को हमारे test series and video lectures को pharma rocks के आप उपर तो android user android app डाउनलोड करे iphone user app store पर से डाउनलोड करे link आपको description box के अंदर मिल जाएगी so good luck and all the best जाएगी